तिया है कि अभी मेने दो बड़ो शोल से इनको देख रहे हैं और समात के सहीयोग से अभी तक ये जिवित्थ हैं एंहें महिनादो महिना में बिलट नहीं दिया जाएगा तो यह इनका मानदाने आयू जो है कम हो जाएगा और ये बचिंगे और है तो अब लोग में से होग से समात के सहीальная अभी तक अजय जी जिंदा तो जो मैं एक स्वास्त था और संहीसरकार से मांग करना चाहते हैं कि कम से कम यह अजय जी के लिए कुछ स्वास्त विभाग कुछ कर सकता है तो यह करें और अजय जी बिर्पूर पर्खंड के डी पंचायत के रहने वाले हैं और अभी जो बिर्पूर पर्खंड के यह विडियू साहब आकर इनको बलट दिये और आज एक उनिट बलट चलेगा तो य उनके पास में कुछ ऐसा नहीं है जो 20 लाक उर्पिया इसमें लगेगा इनका सरजिरी होगा तब जाके यह सही हो सकते हैं और यह अपने बच्चे का पालन पोसन करते हैं चार बच्चे हैं परिवार इनकी पत्नी है यह अपने हैं पूरे घड़ को लेके चलना है इनका जि जी मेहनत मजदूरी करते हैं साधी हो गई बच्चे कितने हैं चार बच्चे हैं तो आप तो बीमार रहते हैं तुनकी परवरिष कैसे होती है घर किसी तरह चलता है किसी तरह सरकार के तरफ से क्या सहीयोग मिल रहा है सरकार के तरह सभी तक कोई कुछ सहीयोग नहीं मिला है जो भीवा, गुम्समाज के चलता फिरता बलट बेंक बाव भया उनसे सब्सक्ति हैं. अजए आजए अजए वो बीमार है, उनको बलट की ज़वत है. जी हमको ये बावु खान जी के तरफ से जनकारी मिली, उनको देना है. चलता फिर्टा बलड मेंक अपने चलाते हैं उनको जनकारी मिली और उनको भी बलड देना एक लंबा गैप हो गया तो हम आ गए इसे बलड डॉनेशन ये आप की पहली बार है या इससे पहली बार है या इस सब पहले पिंदुक लगतार देते रहें लगतार जब सेवा में आ जब भी हम कोशिश करते हैं कि कोई बीमार हो तो हम तुरन देखे जाए न फिशली बार वी एक वारंशें सटोर नहीं हो मतलब हम जो सूछ के दे तुरंत हो जाए संजोग से कलंभा को जनकारी मिली कईसा-इसा है तुरंत हम आ गये परखंट विकास्तथा दिकारी हैं आप कि एका है आप मासर अ Yes